दोस्तों, भले ही inverter battery हो, e rickshaw battery हो या फिर solor battery हो, अक्सर उसमें ये शिकायत ज़रूर आ जाती है कि battery का बैकअप काफ़ी कम हो जाता है और बहुत ज़्यादा चार्ज करने के बाद भी battery backup नहीं दे पाती है। तो उस समय हमें लगता है कि हम ऐसा क्या करें कि जिससे कि हमारी battery का बैकअप अच्छा हो जाए। अगर आपकी battery छः सात साल या आठ साल पुरानी है तब तो एक अलग बात है, battery ख़राब हो ही जाती है इतने टाइम में। लेकिन अगर आपकी inverter battery दो या तीन साल पुरानी है, उसके बावजूद उसमें battery का बैकअप काफ़ी कम हो जाता है, तो हम कुछ ऐसी ट्रिक्स अप्लाई कर सकते हैं जिससे कि आपकी battery का बैकअप अच्छा हो जाए। तो फिर हमारा आज का video इसी बारे में है। आपसे रिक्वेस्ट है video पूरा देखें, video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए video शुरू करते हैं। देखिए हमारे सामने ये एक battery रखी हुई है। सबसे पहले हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं। ये देखिए battery में करीब बारह वोल्ट के आसपास वोल्टेज हैं, बारह वोल्ट से थोड़े से कम है। तो battery में वोल्टेज तो पूरे हैं, लेकिन ये कंडीशन तब है जब battery पर कोई लोड नहीं पड़ा हुआ, यानी इन्वर्टर इस पर लगा हुआ नहीं है। जब हम इस battery को इन्वर्टर से कनेक्ट करेंगे और इस पर लोड चलाएंगे तो battery के वोल्टेज और ज़्यादा ड्रॉप हो जाएंगे और battery का बैकअप बहुत अच्छा नहीं मिलेगा। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, हम पहले battery के जितने भी सेल्स हैं, एक battery में छः सेल्स होते हैं, सबकी हम gravity चेक करेंगे कि इसमें gravity कितनी है। अगर किसी सेल में gravity कम है, किसी में ज़्यादा है, तो फिर उसमें हमें मालूम पड़ जाएगा कि हमारा कोई सेल ख़राब है जिसमें gravity नहीं बन रही है, वो सेल हमारा ख़राब है। लेकिन ये जो कंडीशन है इस battery में छः के छः सेल में gravity बिल्कुल नील पड़ी है, यानी battery बिल्कुल डाउन है। अच्छा, battery की charging जो मालूम पड़ती है वो battery के gravity लेवल से ही मालूम पड़ती है। अगर battery में बारह सौ पचास gravity है तो battery हमारी फुल चार्ज है, और gravity अगर कम होती है तो उससे हमें मालूम पड़ता है कि battery कितनी चार्ज है। अभी ये जो battery है इसमें gravity बिल्कुल नील है, यानी battery बिल्कुल भी चार्ज नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसमें देखिए पानी भी इसमें काफ़ी भरा हुआ है। ये जो battery हमारे सामने रखी है इसमें पानी ऊपर तक भरा हुआ है। आमतौर पर बहुत सारे लोगों का सोचना ये होता है कि battery में हम पानी ज़्यादा भर देते हैं जिससे हमारी battery का पानी काफ़ी लंबे टाइम तक चलेगा, पानी जल्दी ख़त्म नहीं होगा। लेकिन ये गलत करते हैं। ऐसा करने से battery में पानी तो ज़्यादा हो जाता है, लेकिन उसमें एसिड की क्वांटिटी कम हो जाती है और फिर battery में जो gravity बनना चाहिए वो gravity नहीं बन पाती और battery का बैकअप बिल्कुल ख़त्म हो जाता है और काफ़ी कम हो जाता है। इसमें देखिए हमें क्या करना होगा, हम इसमें से जो पानी है वो हम पानी निकाल देंगे। जैसा कि आपको बताया है कि पानी ज़्यादा होने से battery में gravity नहीं बन पाती है और फिर battery का बैकअप ख़त्म हो जाता है। तो हम इसका पानी निकाल देंगे। पानी निकाल कर उसमें हम बारह सौ पचास gravity का तेज़ाब डाल देंगे। तेज़ाब किसी भी battery की दुकान पर मिल जाता है। तो फिर चलिए पहले इस battery का पानी भी निकालते हैं। और पानी निकालते समय इस चीज़ का ध्यान रखें, अगर आपके घर में पत्थर वगैरह लगे हुए हैं और फर्श पर आप पानी इसका battery का निकालते हैं तो फर्श ख़राब हो जाएगा, पत्थर का रंग वगैरह ख़राब हो जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, किसी ऐसी जगह पर पानी डालें जो कि सीधे नाली में बह जाए, फर्श पर ना गिरे, आपके कपड़ों पर भी ना गिरे। कपड़ों पर अगर जीन्स वगैरह पर तेज़ाब की छींट भी आ जाती है तो जीन्स हमारी ख़राब हो जाती है। तो चलिए हम इसमें तेज़ाब डाल देंगे। ये देखिए बारह सौ पचास gravity का तेज़ाब है।
gravity मीटर में आप देख सकते हैं। इसे हम battery के सभी सेल्स में डाल देंगे और उसके बाद में हम battery को थोड़ी देर ठंडा करने के लिए छोड़ेंगे। तुरंत हम इसे charging पर नहीं लगाएंगे। तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के बाद हम इस battery को charging पर लगा देंगे। नई battery होती है उसे तो आमतौर पर हम लोग चार्जर पर लगा के चार्ज करते हैं, लेकिन इसमें चूँकि पुरानी battery है और फिर हमने बारह सौ पचास gravity का तेज़ाब भी इसमें डाल दिया है और battery में थोड़ा बहुत वोल्टेज पहले भी थे ग्यारह साढ़े ग्यारह वोल्ट के आसपास, तो हम इसे इन्वर्टर से ही charging पर लगा देंगे। इन्वर्टर से ही हमारी battery charging स्टार्ट कर देगी। तो हम इसे इन्वर्टर पर charging पर लगाएंगे और फिर उसके बाद में आपको बताएंगे कि हमें कितनी देर से charging पर लगाना है, कितनी देर में battery हमारी फुल चार्ज हो जाएगी। और अगर हमारी battery का कोई सेल ख़राब भी है तो वो भी सब इस सारे प्रोसेस के बाद ही मालूम पड़ पाएगा, क्योंकि जब battery चार्ज होगी उसके बाद जब हम इस पर लोड चला कर देखेंगे और battery का बैकअप अगर कम आएगा तो हम इसके सेल भी चेक करेंगे। उसके लिए अलग तरीका है, वो तो खैर बात का एक प्रोसेस है। लेकिन फ़िलहाल पहले हम battery में तेज़ाब डालते हैं। सभी सेल्स में हमें बराबर का तेज़ाब डालना है, एक जैसा ही तेज़ाब डालना है, कम या ज़्यादा नहीं रखना है। चलिए अब battery को हम charging पर लगाते हैं। ये देखिए, हम एक इन्वर्टर से इसे charging पर लगा देते हैं। नॉर्मल अपना Microtek कंपनी का इन्वर्टर है, तो हम किसी भी लोकल मेड या फिर ब्रांडेड इन्वर्टर से charging पर लगा सकते हैं। हमें नेगेटिव और पॉजिटिव का ध्यान रखना है। नेगेटिव पर नेगेटिव वायर लगाना है, पॉजिटिव पर पॉजिटिव वायर लगाना है। अब ये देखिए, हमने इन्वर्टर से कनेक्ट कर दिया है और इन्वर्टर हमारा अभी लो battery का इंडिकेटर शो कर रहा है, क्योंकि battery हमारी अभी चार्ज नहीं है। अब ये देखिए, रेड कलर का इंडिकेटर आपको दिखाई पड़ रहा है, ये लो battery का इंडिकेटर है, क्योंकि battery में charging बिल्कुल भी नहीं है। अब हम इसे charging पर लगाते हैं। देखिए, हमने मेन लाइन से कनेक्ट कर दिया है इन्वर्टर को और इन्वर्टर ने देखिए charging स्टार्ट कर दी है। हम इसे तकरीबन 12 से लेकर 14 घंटे तक charging पर लगाएंगे। कंटिन्यू हम इसे चार्ज करेंगे, क्योंकि इससे कम में battery फुल चार्ज नहीं हो पाएगी, क्योंकि battery बिल्कुल ही डीप डिस्चार्ज थी। हम इसे चार्ज करेंगे 12 से लेकर 14 घंटे के बीच में। उसके बाद में फिर battery का बैकअप चेक करेंगे। इस पर battery का बैकअप कैसा आ रहा है वो सब battery फुल चार्ज होने के बाद ही आएगा और battery इससे पहले फुल चार्ज हो भी नहीं पाएगी। तो चलिए पहले इसे चार्ज करते हैं अच्छे से, उसके बाद में फिर इस पर लोड चला कर देखेंगे कि हमारी battery सक्सेस हुई या फिर नहीं हुई। तो इसे हम छोड़ते हैं charging करने के लिए 12 से लेकर 14 घंटे के बीच में। ये देखिए, हमने एक टोंग टेस्टर battery लीड पर लगा रखा है। इससे हमें battery के charging के एम्पेयर्स मालूम पड़ रहा है कि battery हमारी कितने एम्पेयर पर चार्ज हो रही है। और दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये टेक्निक आप e rickshaw या फिर अपनी solor battery पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत आसानी जनरेटर की battery हो या ट्रैक्टर की battery हो, उस पर भी आप ये ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। तो इससे हमारी battery में काफ़ी हद तक चांसेस रहते हैं कि battery हमारी सक्सेस हो जाए और सक्सेस हो भी जाती है। चलिए अब battery का बैकअप चेक करते हैं। ये देखिए, battery हमने मेन लाइन से हटा दी है और ये battery मोड पर हमारा इन्वर्टर बढ़िया काम कर रहा है। ये battery हमारी सक्सेस रही। दोस्तों, उम्मीद है video आपको पसंद आया होगा। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।